दोस्तों जैसा कि कुछ कॉइन है, कुछ टोकन है जो Atlantis Exchange पर जिनका विड्रॉल खुला हुआ है, तो क्या हम वहां से विड्रॉल कर सकते हैं Atlantis Exchange से? आज वही दोस्तों हम जानेंगे कि कौन-कौन से कॉइन हैं जिनको हम जो है वहां से बिल्कुल ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी अदर एक्सचेंज पर। दोस्तों हम चलिए आपको ले चलते हैं पहला तो अपने Binance Exchange पर, ठीक है। Binance Exchange पे चलिए चलते हैं और वहाँ हमारे पास पंद्रह Matic कॉइन है। दोस्तों आप वीडियो पर बने रहिए, बहुत ही काम आने वाली है वीडियो, ठीक है। ये देखिए हम अपने Binance को, Binance Exchange को खोल रहे हैं। अब अपने वॉलेट में आ गए हैं। यहाँ हमारे पास दोस्तों पंद्रह Matic कॉइन है, ठीक है। ये पंद्रह देख लीजिए आप, पंद्रह Matic कॉइन है हमारे पास और इसी को आज विड्रॉल करके हम लोग लेके चलेंगे Atlantis Exchange पर। ये देखिए यहाँ एड्रेस मांग रहा है। अब चल रहे हैं हम Atlantis Exchange पर। दोस्तों आ गए हम Atlantis Exchange पर और यहाँ पर अपना वॉलेट अभी खोल रहे हैं, ठीक है। ये देखिए अपने वॉलेट में चल रहे हैं और उसके बाद चल रहे हैं Matic Token कहाँ है देख रहे हैं, एक मिनट, हाँ मैटिक मिल गया दोस्तों। अब यहाँ डिपॉजिट का जो है ऑप्शन हम इसको दबा रहे हैं। अब यहाँ देखिए यहाँ एड्रेस खुल के आ रहा है, ठीक है दोस्तों, यहाँ एड्रेस खुल के आ रहा है, इसी को हमको कॉपी करना है। अब इसको हम कॉपी कर ले रहे हैं इस एड्रेस को। जैसे हमारे में एड्रेस ये जनरेट था पहले से, लेकिन हम इसको रिफ्रेश कर रहे हैं इसलिए कि हमको यहाँ पर Matic कॉइन ले आना है, तो सोच रहे हैं रिफ्रेश हो जाए फिर से, तो अभी रिफ्रेश करके इसको फिर कॉपी कर रहे हैं। अब दोस्तों इसको हम कॉपी कर ले रहे हैं फिर से। कॉपी करने के बाद उसके बाद फिर चलते हैं हम लोग अपने Binance Exchange पे। यहाँ Binance पे आ गए दोस्तों और यहाँ हम जो है अपना एड्रेस पेस्ट कर रहे हैं और यहाँ नेटवर्क जो है दोस्तों सेलेक्ट कर ले रहे हैं। यहाँ नेटवर्क सेलेक्ट कर ले रहे हैं दोस्तों B E P twenty, B E P twenty दोस्तों यहाँ हमने सेलेक्ट कर लिया। अब जो है हमारे पास पंद्रह Matic कॉइन यहाँ पर हैं Binance में, जो पूरा यहाँ आ गया है दोस्तों। अब इसको हम जो है विड्रॉल करेंगे दोस्तों। पंद्रह, ये पंद्रह पॉइंट दो था, अब पंद्रह पॉइंट एक दोस्तों यही जाएगा Atlantis Exchange पर। अब यहाँ कुछ वेरिफिकेशन मांग रहा है मोबाइल का और जीमेल का, तो मोबाइल का हमने मार दिया है दोस्तों। ये देखिए आ गया, ओटीपी भी आ गया है। इसको हम कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद हाँ यहाँ पेस्ट कर देंगे दोस्तों। अब जीमेल वेरिफिकेशन को मारेंगे। अब चल रहे हैं जीमेल पर। यहाँ जीमेल पे देखिए दोस्तों आ गया है Binance की तरफ से ओटीपी। अब यहाँ इसको कॉपी करेंगे।
अब फिर यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से देखिए सक्सेसफुल हमारा यहाँ Binance से जो है विड्रॉल हो चुका है मैटिक कॉइन और ये जा चुका है Atlantis Exchange पर। अब हम यहाँ आ जा रहे हैं दोस्तों अपने Atlantis Exchange पर वापस। दोस्तों यहाँ देखिए कन्फर्म नीचे लिखा हुआ है, इसको दबाना ज़रूरी है दोस्तों। जब तक हम इसको दबाएंगे नहीं तब तक हमारा कॉइन या टोकन दिखेगा नहीं दोस्तों Atlantis Exchange पर। अब चलते हैं दोस्तों अपने वॉलेट में। अपने वॉलेट में यहाँ देखते हैं कि मैटिक कॉइन आया कि नहीं आया। दोस्तों ये देखिए मैटिक कॉइन है जो हमारे वॉलेट में आ चुका है पंद्रह, ठीक है, जैसा कि हमने आपको दिखाया था। देखिए पंद्रह कॉइन हमारे वॉलेट में आ चुका है Atlantis Exchange पर। और अब इसको जो है हम यहाँ से करेंगे विड्रॉल। दोस्तों यहाँ से अब करेंगे हम इसको विड्रॉल, देखते हैं विड्रॉल हो रहा है कि नहीं। दोस्तों ये विड्रॉल ऑप्शन खुल रहा है और आ गए हैं हम अपने Binance एक्सचेंज पर, क्योंकि यहाँ यहीं पर हमको भेजना है Atlantis Exchange से, तो इसलिए डिपॉजिट करके यहाँ का एड्रेस हम लेंगे। बी पी ट्वेंटी यहाँ भी चुन लेते हैं और इसका एड्रेस कॉपी कर लेते हैं। और फिर दोस्तों वापस चलते हैं अपने Atlantis Exchange पे और यहाँ पर एड्रेस को करते हैं पेस्ट। Binance Exchange का जो एड्रेस है मैटिक कॉइन का यहाँ करते हैं पेस्ट। दोस्तों यहाँ पेस्ट हमने कर दिया। अब जो है हमारे पास मैटिक कॉइन कितना है, पंद्रह है Atlantis Exchange पर। अब इसको हम करेंगे सौ परसेंट, सौ परसेंट पे देखिए पंद्रह आ गया, पंद्रह पॉइंट एक। अब इसको करेंगे हम सबमिट। दोस्तों इसको हम सबमिट कर रहे हैं। इसका कुछ चार्ज भी दोस्तों काट रहा है। दोस्तों जैसा कि देखिए ये लिख कर आ गया है यहाँ पर एक हज़ार कॉइन होना ही चाहिए, ठीक है। एक हज़ार कॉइन रहेगा तो आप लेके जा सकते हैं यहाँ से, वरना नहीं लेके जा सकते हैं। दोस्तों मैंने एक सिर्फ ये वीडियो बनाया जो इसको सिर्फ एक ट्रायल के लिए कि ताकि वहाँ विड्रॉल खुला हुआ है अटलांटिस पे, तो क्या अगर मेरा कॉइन वहाँ है तो वहाँ से हम ला सकते हैं कि नहीं ला सकते। और जैसे कि बिना बैलेंस रहे अगर हम विड्रॉल कर रहे हैं तो फ़ौरन लिख के दे दे रहा है कि आपके पास बैलेंस नहीं है। तो हमने ये एक ट्रायल के लिए एक वीडियो बनाया। और दोस्तों आप Atlantis Exchange पर अभी कोई भी डिपॉजिट मत करिएगा, क्योंकि रिस्क है ये और वहाँ से विड्रॉल हो नहीं रहा है। जैसे कि मेरा ये मैटिक कॉइन फ़िलहाल वहाँ पर Atlantis Exchange पे तो रुका ही रहेगा जब तक ये स्टार्ट नहीं होता है।